अपनी जमीन को इस रूप में देखकर बहुत दुख होता है। पैंगलूरू जिसे एक समय पे जीलो की नगरी कहा जाता था, वो पानी की कमी वाला अगला शहर बनने वाला है। आपके बच्चों या शालत में हैं। औसतन भारत की हर नदी में हर साल आठ प्रतिशत पानी कम हो जाता है। सोला सालों में ज्यादातर नदियां गायब हो जाएंगी। आठ प्रतिशत की गिरावट है। साल के लगभग सात महिनों में कावेरी समुदर तक नहीं पहुँच पाती। वो सूख जाती है। यहीं कहीं आसपास। आज यह 46 प्रतिशत कम है उससे जितना यह 40 साल पहले थी। आपके बच्चों या शायद उनके बच्चों को पता ही नहीं होगा कि कावेरी क्या है। जब हमने नदी अभियान शुरू किया था। हमने 50,000 से ज्यादा कला प्रतियोविताएं की थी पूरे देश में क्योंकि हम बच्चों को जागरूग बनाना चाहते हैं। आप विश्वास नहीं करेंगे। कई बच्चों ने भूरी रेत का चितर बनाया और उन्हें लगा यही नदी है। क्योंकि उन्होंने ऐसी नदी देखी है। सबसे बड़ी चंता पानी नहीं है। सबसे बड़ी चंता मिट्टी है। मिट्टी में परियाप्त जैविक तत्व न होने का मतलब है, आप पानी को रोक नहीं सकते. भारत में 16 करोड हेक्टेर खेती की जमीन है. इसमें से 10.4 करोड हेक्टेर खेती की जमीन की मिट्टी संकट में है. इसका मतलब है इस देश में भोजन उगाने की गंभीर समस्या होगी अगले 15 से 20 सालों में 130 करोड लोगों के देश में अगर आप अपने लिए भोजन नहीं पैदा कर सकते तो ये सबसे बड़ी आपता होगी हमारी 96 प्रतिशत नदियां सिर्फ बारिश के पानी से बहती हैं अगर पेड होंगे तो बारिश के पानी को थामने की हमारी काबिलियत बढ़ जाएगी बारिश का पानी जो साल में लगभग 45 से 50 दिन तक हमें मिलता है वो अगले 50 दिनों में पूरा बह जाता है इस बहाव को धीरे करने का सिर्फ एक ही तरीका है वो हैं पेड कोई और तरीका ही नहीं है जंगलों को बढ़ाना असंभव है क्योंकि हमारी आबादी इतनी ज्यादा है तो सिर्फ एक ही तरीका है उन्हें पेडों पर आधारित खेती की ओर मोड़ना हम तमिल नाडू में 79,670 किसानों को इस तरफ मोड़ चुके हैं उनकी आमदनी 5-10 गुना बढ़ गई है 8-10 सालों में फिलहाल तमिल नाडू और करनाटक में हमें कभियान शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है कावेरी पुकारे हम 25 लोग तला कावेरी से तमिल नाडू के तिरुवरूर तक मोड़ सैकल चला कर जाएंगे हम पूरे मार्ग में कावेरी के तटों के साथ साथ चलेंगे और ना सर्फ जागरुकता पैदा करेंगे बलकि हम दोनों सरकारों से किसानों को साहता देने की बात कर रहे हैं जिससे वो सामान ये खेती से पेड़ो पर आधारित खेती की और जा सकें इसके लिए बस तीन से चार सालों तक सबसिडी देने की जरूरत है उसे बदलाव लाने में मदद करने के लिए उसके बाद उससे सायता की जरूरत नहीं है। अगर इन चार सालों तक आप उसकी सायता करते हैं तो वो पेडों पर आधारित खेती की ओर मुड़ जाएगा। जब आर्थिक फायदा होगा तब सबसिडी की भी जरूरत नहीं होगी। लोग हर हाल में मुड़ेंगे। कावेर और सम्रिद्ध हो जाएंगे। जब मैं यूएन में बोल रहा था मैंने कहा मैं इस विवाह को आधिकारिक रूप देना चाहता हूँ। पर्यावरन और अर्थ व्यवस्था का विवाह सिर्फ तभी हम कुछ सार्थक पैदा कर पाएंगे। पर्यावरन लोगों के आर्थिक पुकारें तो वो बुला रही है क्या आप सुन सकते हैं यही प्रश्न है अलो क्या आप सुन पा रहे हैं कावेरी पुकार रही है